CUET UG 2024 का फॉर्म आउट होने वाला है, जल्दी वो आउट हो जाएगा, न्यूज़ आ रही हैं ऐसी। सो फॉर्म भरती बार हमें किन चीजों का ध्यान रखना है ताकि हमारा फॉर्म रिजेक्ट ना हो और हम अपने ड्रीम कॉलेज और ड्रीम यूनिवर्सिटी तक पहुंच सकें। जितना जरूरी बच्चों आपकी पढ़ाई है उतना ही जरूरी आपकी ये फॉर्म फिलिंग भी है। इसमें बच्चे गलती कर देते हैं और फिर जो कोर्स वो टारगेट कर रहे हैं, जो यूनिवर्सिटी वो टारगेट कर रहे हैं, उस तक वो पहुंच ही नहीं पाते हैं। तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को समझें, आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है अगर आप CUET UG 2024 टारगेट कर रहे हैं। अभी से इन चीजों का ध्यान रखिए ताकि आप लास्ट मोमेंट में पैनिक ना करें। तो क्या वो गलतियां हैं जो हमें अवॉइड करनी है ड्यूरिंग फॉर्म फिलिंग? सबसे पहली बात है always make a list of course and universities. पहले आप लोग अपना टारगेट सेट कीजिए कि आपको किस कोर्स में किस यूनिवर्सिटी में जाना है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर्म आ गया, हमको पता ही नहीं है हमें कौन से कोर्स में जाना है, कौन से यूनिवर्सिटी में जाना है, और हमने कुछ भी भर दिया, फिर ऐसे काम नहीं चलेगा। सबसे पहले आप लिस्ट बनाइए कोर्सेज की और यूनिवर्सिटीज की जिसको आप टारगेट कर रहे हैं। पहली बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। दूसरी बात, don't be in hurry to fill the form. आप फॉर्म भरने से एडमिशन नहीं मिलेगा, एडमिशन तो पेपर देने के बाद ही मिलेगा, इसलिए जल्दी से भाग के फॉर्म मत भरिए। अभी CUET PG का फॉर्म आया है तो यहां पर भी कुछ यूनिवर्सिटीज अपग्रेड हो रही हैं, तो आपको ये नहीं है एकदम से फॉर्म भर देना है। उसमें कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज अगर ऐड नहीं हुई जो आने वाले दिन में होने वाली है तो आप उस यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो थोड़ा रुकिए, समझिए, उसके बाद आप अपने फॉर्म को भरिए। दो बातें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। तीसरी बात पे आते हैं बच्चे, your personal detail should match with your ID and documents. ये बहुत ज्यादा कॉमन मिस्टेक हो जाती है बच्चों की। आधार कार्ड पे नाम कुछ और है, दसवीं के सर्टिफिकेट पे नाम कुछ और है, पापा के नाम की स्पेलिंग टेंथ में कुछ और है, ट्वेल्थ में कुछ और है। इन चीजों को प्लीज आप सही करवा लीजिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा यूनिवर्सिटी में, वहां आपको रिजेक्शन झेलना पड़ सकता है, तो उस पोजीशन पे पहुंच के आप रिजेक्ट ना हो, इसलिए इस चीज का बहुत ज्यादा अभी टाइम है, इसलिए आपको बताया जा रहा है इस चीज का आप ध्यान कर लें। चौथी बात क्या है, choose domain of your class twelfth. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है बच्चों। जो सब्जेक्ट आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं वही आप डोमेन्स की तरह इस्तेमाल करें, क्योंकि वो आपने पढ़े हुए हैं तो उनके पेपर में आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को भी अगर आप चेक करेंगे, वहां पर भी क्या होता है, आपके ट्वेल्थ के जो सब्जेक्ट्स हैं उनमें आपका पास होना जरूरी होता है, तो इस चीज को आप ध्यान रखिए। अगली बात, check the eligibility criteria of the course. जिस कोर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए, उस हिसाब से आप अपना कॉम्बिनेशन बनाइए जो आपका बेस्ट कॉम्बिनेशन बन सकता है। ये बहुत ज्यादा जरूरी है। अलग-अलग कोर्सेज की अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग हो सकती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, किसी में मैथ्स मांग रहा है, किसी में मैथ्स नहीं मांग रहा है। इन चीजों का बहुत ज्यादा आपको ध्यान रखना है। अगला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट जिससे आप मैक्सिमम कोर्सेज में एलिजिबल हो जाएंगे, एक लैंग्वेज चार डोमेन और जीटी।
अगर आप ये ऑप्ट करते हैं तो आप मैक्सिमम कोर्सेज के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, क्योंकि इस साल आप 10 सब्जेक्ट नहीं भर पाएंगे। ये आपको पहले भी बताया था CUET PG में कि मैक्सिमम कोर्स आपके 4 रहने वाले हैं, तो CUET UG में मैक्सिमम सब्जेक्ट आपके रहने वाले हैं 6। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स बहुत ज्यादा जरूरी है। सेपरेट वीडियोस बना के भी आपको बताया गया है और इसमें भी आपको बता रहे हैं कि ये डॉक्यूमेंट्स अपने आप रेडी कर ले, टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट रेडी कर लें, फोटो रेडी कर लें, व्हाइट बैकग्राउंड का प्रेफर करता है, 80% आपका फेस दिखना चाहिए, सिग्नेचर अपने स्कैन फॉर्म में आप रेडी कर लें, कैटेगरी अगर आपकी कोई है तो उसके सर्टिफिकेट्स आप रेडी कर लें 1 अप्रैल 2023 के बाद के। आप अगर ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर से हैं, एसटी एससी से हैं, ईडब्ल्यूएस से है, पीडब्ल्यूडी से हैं, तो इन चीजों को आप रेडी कर लें अभी से ही। फॉर्म आएगा, हड़बड़ी मच जाएगी, गलती कर दोगे, साल खराब हो जाएगा। ऐसी गलती ना करें बिल्कुल भी। इस प्रोसेस को अच्छी तरह से समझें, टाइम लें और फिर अपना फॉर्म भरें। और घबराने की कोई बात नहीं है, Higher Education की टीम आपके साथ ना केवल फॉर्म फिलिंग में, ना केवल आपके मेंटरशिप में, काउंसलिंग में, आपके लिए Higher Education एकेडमिक्स में भी आपके साथ है। आप Higher Education ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे आपको आपके डोमेन्स जीटी इंग्लिश की तैयारी कराई जा रही है। मॉक टेस्ट, नोट्स, सारी चीज आपको मिलेंगे। हमारे काउंसलर्स, मेंटर्स 24/7 अवेलेबल है आपकी मदद के लिए। तो देर मत कीजिए, Higher Education ऐप के साथ जुड़िए और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप Higher Education चैनल के साथ जुड़े रहिए।